सब्सक्राइब एक बाद जान लो तुम लोग चनियाना हमारा भाई है अना दोस्त तुम लोग को जाना नो उसके पीछे जाओ फिर हम नहीं आएंगा बचाने के लिए का वहिया इदना गर में काया खाता है आज कर कोई मिल नहीं रहा है अगर में निकालने के लिए नमस्कार मैं राहूल श्रिवास्ताव और देख रहे हैं साहित जिसनेमा और समाज आज के हमारे महमान हैं फिल्म और टीवी अक्टर सरफरास अली दिर्जा सरफराजी बहुत- है सबसे पर तो जामतारा के लिए बहुत बड़ाई बहुत अच्छा काम कियो अपकर थान्यों पैटेंके हम आगे बात करेंगे लेकर हम चानना चाहीं जानना चाहींगे इस पहले के आपका जो family background है उसके बारे में आपका जन का हुआ कहां कहां कहेंधने लिए है और acting में किस तरहें आप आई जी है कि हमारे अम्मी और अब्बू दुनिया के दो अलग-अलग इंसान है और लेकिन एक चीज उनमें बहुत कॉमन थी प्यार कि अपनी अपनी फिलोसोफी होने के बावजूद दोनों कहीं ना कहीं बीच में जो जोड़ता था वो प्यार था और यहीं कि वो प्रोफेशनली टीचर है बच्चों को बढ़ाती है और हमारे अब्बू साहब पेंटर थे और नाटा को में सेट डिजाइन किया करते थे जरनी शुरू होती है रहूल अहम्दाबाद में मेरा घर है मैं अहम्दाबाद के रहने वाला हूँ अहम्दाबाद में मेरे अहर के एजएक्ट सामने औरिटॉरियम है जैशंकर संद्री बॉल तो यही था कि घर के ख्वीडकियों से घर के वरामदे से नजर आता था तो मेरे लिए तो भीड का मतलब शुरू में वही था और क्योंकि पापा के काफी फ्रेंड्स भुआ करते थे जिन में काफी सेट डिजाइनर के रूप में तो मेरा बच्पन उनहीं के बीच में गुजरा है तो वह सारा कल्चर मेरा वहीं से बनना शुरू हुआ लेकिन तब तक मैंने डिसाइड नहीं किया था कि शायर में एक्टर बनूंगा या वैसा कुछ था नहीं लेकिन हुआ ये कि पढ़ाई पर एड्मिशन लिया कॉलेज में कमर्शिल था बीकॉम में एड्मिशन लिया लेकिन शायद रुजहान कुछ और ही था मुझे समझ में बिल्कुल नहीं आने लगे वह आकड़े तो लगेली मैं फेल हो गया पास्टियर में असके बाद एकी चीज़ का डराया कि घर पर क्य क्या गरू क्या करू उट तो मेरे कुछ फ्रेंड्स थे जिन्होंने मुझे ड्रामा डिपार्टमेंट के बारे में बताया था गुजरात यूनिवर्सिटी में इपार्टमेंट है जहां पर थेटर पढ़ाया जाता है तो वही था कुछ 10-15 रुपे का फॉम था वो लिया भ मुझे और घर पर जाने से पहले मेरे वालिद को अभू को पता चल गया था कि मैं इस ड्रामा कॉलेज में इडिमिशनल ले चुका हूं क्यूंकि जो वहां के होड़ी थे हैड़ अप दिपार्टमेंट थे वो मेरे पाप के दोस्ते हूंने पहले भी साब में तो यह था कि वो चीजें फिर पापा नहीं आसान बनाई कि मम्मी को कैसे फेस करना है और जिसे मैंने पहले बताया दोनों अलग-अलग सोच के दो अलग-अलग बेखती है जो साथ में रह रह रहे हैं तो यही था यही से शुरुआ थी फिर मेरी ठेटर की तो आपके वालिद जो थे वह आपको सपोर्ट करते थे उस वाद शुरू से ही जी शुरू से ही शायद वही एक मात था इंसान थी जिनको शायद इतना यकीन था मुझ मैं कि मुझ में वो शायद कूवत है जिन्दगी को समझने की और आर्ट को पर्शू करने की तो हाँ मेरे पापा का बहुत सपोर्ट शायद वह नहीं होते तो मैं कुछ आठ से नौ से पांच कुछ तो यह जो उनका भी वो भी एक साइट जायद थे ठेटर में का पिन बहुत थे तो उनके शायद समझे आपको और आपकी ठी जोंको राइट जी बिल्कु बिल्कु तो एनसडी जना कैसे हुआ एनसडी का खय 2010 में ग्रेजुएट हो गया था था ट्रैमिक आठ से फिर दो साल लगातार ने अपने ही शेहर में बास ट्रगल किया थेटर करने का यह मेरे क्योंके सारे बहुत अच्छे बैच मैट्स थे मेरे सीनियर्स थे तो हम लोगोंने एक ग्रुप बनाया और काफी प्ले की आया है लेकिन तब धिरे-धिरे समझ में आने लगा कि और सीखने की जरूरत है तो 2010 में ग्रेजुएट होने के बाद चीजों को समझने में प्रैक्टिस करने में लगा कि और भी चीजों को गहराई से समझने की जरूरत है और फिर यही से NST का खयाल जहन में आया और अच्छा ट्राइ या दो हजार तेरा में मेरा अड्मिशन नहीं हुआ रहा हो दो हजार चौदा फिर आया एक साल पिर ऐसे ही निकाला और उस दौरान ये हुआ था कि हमारी मम्मी बच्छपन से ही बहुत प्रेशर कर दी और उनका खास ख्याल था कि हमें कुछ लिट्रेचर पढ़ना चाहिए कहानिये, कविताय, नजमें तो वो बच्छपन से ही आदत मा से मिली थी पढ़ने की हमारी वालना का ये बहुत बड़ा सही हुआ हुआ है तो फिर काफी प्लेस बढ़े गए कहानिये पढ़ी गई हिस्ट्री पढ़ी गई और फिर चीजों को समझने में एक एक एफर्ट शुरू हुआ कि एक हुमन बहेवियर, सुसाइटी और इससे परिचित होना भी बहुत जरूरी होता है सिर्फ आप एक्टिंग ऐसे ही होती है मतलब तुम आज पास के लोगों को जानों के नहीं सुसाइटी के नहीं प्सान लबजों में तो एक साल वैसे ह नहीं हुआ फिर बहुत निराश हो गया था मैं और उस वो निराशा को देख के मेरे क्या मेरे पापा को बहुत उम्मी देती मुझसे तो एक चीज तो यह थी कि आख फाइटिंग वाला स्पेरिट जो आया मुझे उम्र के उस दौर में आया कि अगर तुमें कोई चीज नह फिर मैंने ट्राइ किया और एडिमेशन हो गया रहा है और फिर जर्नी शुरूई ए एनसडी की तो एनसडी में भी बहुत उतार चड़ा हो देखें मतलब की इंसानी जिन्दगी का इंसानी फितरत का परते खुलती गई की सरफराज ये भी हो सकता है, सरफराज वो भी हो सक पर समझ में आया कि लोगों को अबसर्व करना तो बहुत बात की चीज है या सोसाइटी को देखना दूर से बहुत बात की चीज है तो मैं फिर अपना आपको जानने के प्रोसेस में गया और शायद वहां से मुझे अपने आपके लेर्स बहुत मिले और वही चीज़े हर चीज मुकमल तौर पर उतनी ही है जरूरत है तो सिब खूजने की तो उसी खूज में लग गया राहूल में है तो जामतारा जो आपने भी की है तो बताईए कि वो कास्टिंग कैसे हुई आपका स्लेक्शन कैसे हुआ जामतारा की यह राहूल इसको अगर लवजों में ए ने सफर में जाना था लेकिन ने सफर की जो तस्वीर थी वो बहुत जादा क्लियर नहीं थी क्यूंकि तब घर ही नजर आ रहा था तीन साल के बाद तो क्यूंकि अब सारे लोग दीरे दीरे बैचमेट्स अलग हो रहे थे और वो नेस्टी की जो दीवारे हैं उसकी जो पे लोग है, वहां की जानवर है, वहां की अलिटोरियम है, अब उनको छोड़ के जाना पड़ रहा था और जिंदगी का बहुत ही इमोशनल वक्त आप उस कैंपस में बिताते हो और आप लोगों को फिर इतनी गहराई से जानने लगते हो कि वो लगाव जो होता है वो और भी गाड़ा हो जाता है, तो लोगों को जाते हुए देखा था मैंने, मेरे सारे पैचमेट्स तीरे दीरे जा रहे हैं, बोई होस्टल से निकल रहे हैं, मेरे तोस्त और यह जीदी थी कि मैं सबको जाते हुए देखूंगा, और फिर लास्ट मैं मैं बचा था और मैंने एजनसी से बात कर रहा हूं और आपको एक ओडिशन है आप आजाईगे कल मैंने बहला सुहरी दोस्त मैं नहीं आपाउंगा मैं एहम्दाबार हूं तुन्हों नहों बोला की ठीक है फ़र टाइम लेलो थीक है मैं परसो आ सकता हूं फिर मैं मुंबई गया और अडिशन हुआ तो अडिशन मेरे पहला अडिशन था और वो अडिशन देते वक्ते ही बहुत मज़ा है जिसने अडिशन लिया था हमारे बड़े अज़ीज भाई है तो वहां से चीज़ें क्लियर हुई, ओडिशन दिया, सुकून था कि ठीक कुछ किया, अब लब करते भी इंसान को मज़ा आता है, मैंने एंजॉय किया और ठीक है, मज़े लिए उस चीज के, फिर मैं घर आया मैं अपने सीनियर के महां पे ठहरा हुआ था, मुंबई में कोई आप कब मिलने के लिए आ सकते हैं, और उसके मुदालिक सारी बातें कर लेते हैं, तो अगले ही दिन में गया, प्रूडिजर से मिला, कास्टिंग वाले हमारे भगिया से मिला, और ऐसे ही साइन हो गई, जामतारा, मतलब सायोग भी था, और शायद वो फाइटिंग स्पिरि चाहिए रहा हो उसके बात से, तब से अभी तक जमा हुआ हूँ मुंबई में और शायद गरी तो आप बताईए कि जब आपने जामतारा की शूटिंग थी तो उसके दौरान कोई गिसा ऐसा जो आप बताना चाहें, शेयर करना चाहें, कोई आदबार किसा की शूटिंग के जामतारा मैं सिर्फ लब्सों में नहीं बोलूंगा, यह मैसूस किया हुआ है वो जो लड़कों का ग्रूप है ना हम लड़कों का जो हर जगा बीच-बीच में तांडव करते रहते हैं तो यह हम शूट से पहले ही मिल लिये थे हमारे डिरेक्टर साब जो बहुत प्यारे मज़ेदार इंसान है तो उन्होंने शूट से पहले ही हमारे एक वर्क्षोप रखा था दस दिनों और उन्हीं दस दिनों में हम जो अजनभी थे एक जूसरे के लिए बहुत अच्छे दोस्त हो गए मतलब उतने ही अच्छे दोस्त हैं जितना हम जामतार हमें नजर आया है हाँ हाँ ठीक है अच्छे यह दोस्ती अभी भी चल रही है तो हर एक इंसान के साथ बहुत मज़दार एक्सपियेंस रहा है लेकिन मैं अगर अपना परस्नल एक्सपियेंस जो इमेजिस मुझे अभी भी याद है जुनको मैं आख बन करू तो वो बकायदा वो फिल्म वो कि मुझे नजर आने लगेगी तो उनके साथ एक सीन था रात को कि उन्होंने मुझे और श्रावाज को पकड़ लिया है और यह हमको पॉलिस वहन में ले जा रहे हैं तो वहां पेक सीन है जहां पे मैं एक लुक देता हूं बिश्वाजी को और कुछ बोलता हूं और मुझे चमाट मारते हैं तो वह पहला ही सीन ओके हो गया था अच्छा और उससे पहले हमें पता भी नहीं था मैं दीब्यंदू दा से बहुत महबद है दीब्यंदू बट्टाचारिये जी इनोंने विश्वाजी किया हूँ तो संयोंक से फिरे करिष्टा मिल गया राग है वो एक्स्पेंशन फिर बाद में सीन कट हुआ और पिर दिब्यंदू दा आये बच्चा ते को लगा तो नहीं आए प्राइ तरा अच्छा ते को लग गया और फिर उनोंने पूछा कि क्या नाम है और कैसे तो मैंने बला मैं अभी ग्रेजुएट हुआ हूँ नैशनल स् वारी नहीं जन्रेशन आ चुकी है मैतान में तो यह दिब्यंदू था हमारे विश्वा जी के साथ एक अच्छा पहला हुमन टच्च था मेरा मज़ेदार था वो तो मैमरी रह गया यहां पर उस सामन और वो सेंसेशन तो आने वाले कल के लिए आपके ब्लांस किया है कुछ अच्छ ऐसा पाइपलाइन में भी कुछ है जो आप चाहेंगे बाद बोले हैं हाँ पाइपलाइन में भी दो प्रजेक्ट है जिसको मैंने साइन किया हुआ है लेकिन अनफोर्चुनेटली जो दुनिया अभी जिसको फेस कर रही है जिस पैंडेमिक और हम सारे ही लॉक्ड कुछ जो बिल्गुल क्योंकि हमें लोगों से गले भी लगना है हमें लोगों को बाहुमें भी लेना है एक फायट भी करना है तो हम वह कैसे कर पाएंगे तो मेरा कंस्तनी है हाँ कुछ प्रोजेक्ट मैंने अभी साइन किये हुए है और अभी उनका उपिशली एनाउंसमे तो अभी मैं अफिशली अनॉंस नहीं कर पाँगा ओजेक्ट ना लेकिन हाँ है अभी सफ़र फुड़ा सुरू हो रहा है तो सरप्राजी बहुत बहुत शुक्रिया आपका किया आप हम से जोड़े और आपने इतनी सारी बात हैं साजा की और बहुत शुक्रिया इसलिए कि आ और हम चाहेंगे आपके फुचर के लिए आपको अच्छा काम ले और भी अठी और बड़ी फिल्में मिले आप ऐसी यहीं आप अच्छा काम करते रहें और कभी अगर मॉंबल या ना गुआ तो मिल्कुल बिल्कुल रहो और मैं भी आपका बहुत शुक्र गुजार हूं औ मुझे भी बहुत अच्छा लगा याप मतलब है एक चीज यह कि बात करना अच्छा लगता है तो नहीं मैं भी आपका शुक्र गुजार हूं कि आपने मुझे आप से बात करने का मौका दिया और आपने भी अपना बैतरीन हसीन वक मुझे दिया तो ऐसे यहीं में चलते र कर दो